तो हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? bioaman परिंदे कैसे हैं? क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चे मेरे सिंसियर बच्चे, मेरे सीनियर बच्चे, मेरे बहुत अच्छे बच्चे हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक मानव कल्याण एवं सूक्ष्म जीव का लेक्चर नंबर वन नहीं देखा है, भाग वन नहीं देखा है, तो आप लोग जाइए भाग वन को देख लीजिए, क्योंकि ये भाग दो है, भाग टू है, ठीक है। तो आप लोग भाग वन को देख लेंगे। और यदि आप क्लास ट्वेल्थ में हैं, अभी तक आप लोगों ने bioaman से बायोलॉजी पढ़ने का मज़ा नहीं लिया है, तो आप क्या करिए, क्लास ये इसी चैनल की प्लेलिस्ट पर class 12th biology की एक प्लेलिस्ट है, ठीक है, उस प्लेलिस्ट पर सारे वीडियोस अपलोड है, आप लोग जाइए उनको देखिए। और हाँ, बायोलॉजी को ना एक अच्छे तरीके से पढ़िए। आप लोगों ने microbes in human welfare, manav kalyan me sukshma jeev, आपने अभी तक सुना था कि सूक्ष्म जीव हमें नुकसान पहुंचाते हैं, गंदगी फैलाते हैं, लेकिन आपने देखा भैया कि सूक्ष्म जीव हमारे बहुत काम आते हैं, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग बात बहुत कम करेंगे, ठीक है। और ये लेक्चर आपको बता दूं, दीपावली के जस्ट एक दिन आगे वाले दिन शूट हो रहा है। मैं भी गया था अपने गांव, है ना, उसके लिए बाद में फिर बताऊंगा जो भी है, ठीक है। तो चलिए दीपावली के एक दिन पहले सारी सारी चीज़ों को छोड़ के, पता है किसी भी चीज़ पर डेडिकेशन के लिए ना सारी चीज़ों को छोड़ना पड़ता है, सारी चीज़ों को। और आज मैं ना, आज मैं प्रेजेंट टाइम सारी चीज़ों को छोड़ा हूँ, किसी भी चीज़ पर ना मेरा एक भी परसेंट ध्यान नहीं जाता है। ध्यान जाता है तो बस बच्चों के फ्यूचर की तरफ जाता है कि मेरे मेरे बच्चों का ना फ्यूचर अच्छा हो, वो अपने जीवन में ना कुछ अच्छा कर पाएँ। जो टीचर्स आज पढ़ा रहे हैं बच्चों को, सही से नहीं पढ़ा पा रहे हैं, सही से नहीं सेटिस्फाइड कर पा रहे हैं, बस थोड़ा सा दुख होता है कि पूरे, मतलब सभी को तो नहीं कह सकता, लेकिन कहीं कहीं के टीचर्स ऐसे जो सही तरीके से नहीं पढ़ाते हैं और उन बच्चों को बहुत कठिनाई होती है। और वैसे ही बच्चे मेरे साथ आप लोग जुड़े हैं। तो चलिए आज का टॉपिक है हम लोगों के पास फर्मेंटेशन यानी कि किण्वन। क्या टॉपिक है बच्चे? किण्वन। इसके पहले हम आपको दही वही बारे में दही के बारे में बताए थे ना, फर्मेंटेशन, ठीक है। चलो फर्मेंटेशन स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं एक छोटा सा आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा और उस क्वेश्चन का आप लोग मुझे जवाब देंगे। और वो क्वेश्चन बड़ा छोटा सा है, बड़ा सिंपल सा है, और आपको बता दूं वो क्वेश्चन बड़ा प्यारा सा है। वो क्वेश्चन ये है कि आप मुझे बताइए कि दही में कौन सा ए, ए, मतलब बैक्टीरिया पाया जाता है। उस बैक्टीरिया का नाम नीचे कमेंट बॉक्स में सभी बच्चों को कमेंट करके बताना है। और कोई भी बच्चा ऐसा ना होशियारी नहीं करेगा, ठीक है, होशियारी कर लो। अब जब मैं तुम लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट इतना सारी चीज़ें पढ़ा रहा हूँ, इतने अच्छे तरीके से पढ़ा रहा हूँ, तो बच्चे कमेंट करने में कुछ जाता नहीं है आप लोगों का, ठीक है। चलो आज का देखते हैं फर्मेंटेशन, किण्वन क्या होता है। तो देख लीजिए कि इडली और डोसा को बनाने के लिए आटा को फुलाया जाता है, ठीक है। किण्वन किस में होता है, फर्मेंटेशन किस में होता है? फर्मेंटेशन होता है इडली और डोसा को बनाने के लिए, ठीक है।
इडली और डोसा को बनाने के लिए, ठीक है। फर्मेंटेशन किण्वन की क्रिया होती है। किण्वन क्रिया में क्या होता है, इसमें इडली और डोसा में क्या होता है कि आटा को फुलाया जाता है। आटा क्या होता है इसमें, आटा फूल जाता है। आप लोगों ने देखा होगा कि चने का आटा हो गया, दाल हो गई, पीसी दाल है ना, ए, चावल का आटा हो गया, क्या उसमें डालते हैं, फिर क्या करते हैं उसमें कुछ डाल देते हैं, इसके बाद वो फूल जाता है इडली डोसा बनाने के लिए, है ना। और देखिए आप लोग देखे होंगे वो आटा फूल जाता है, और आप लोग देखेंगे उस फूले आटे में ना छिद्र होते हैं। कभी सोचे हो छिद्र किस लिए होते हैं? उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड गैस का, देखो आटा फूल जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस उसमें बनती है, तो कार्बन डाइऑक्साइड CO2 बाहर निकलती है। जब CO2 बाहर निकलती है तो आटा बच्चे क्या होता है, आटा फूल जाता है। इतना रहेगा तो इतना हो जाएगा। किण्वन की क्रिया, फर्मेंटेशन समझ लेना। अब देखो इसमें क्या होता है, इसमें होता है ल्यूकोनॉस्टक सूक्ष्म जीव आटे में किण्वन करता है। कौन सा सूक्ष्म जीव? ल्यूको, इसको इसमें अलग पेन से लिख देता हूं, ल्यूकोनॉस्टक, ल्यूकोनॉस्टॉक, ठीक है। देखो ल्यूकोनॉस्टॉक सूक्ष्म जीव, इसमें क्या होता है, जो इडली और आटे के लिए जो हम लोग आटा तैयार करते हैं पीस करके, उसमें क्या होता है कि ल्यूकोनॉस्टॉक सूक्ष्म जीव आटे में किण्वन करता है, ठीक है, आटे में किण्वन करता है। किण्वन यानी कि फर्मेंटेशन करता है। अभी किण्वन के बारे में और हम लोग आगे पढ़ें, किण्वन से दारू बनाई जाती है, है ना, तो देख लो। अब जैसे किण्वन के लिए क्या हो गया, ल्यूकोनॉस्टक सूक्ष्म जीव हो गया। अब एक चीज देख लो, एक होता है हमारा ब्रेड, जो ब्रेड बनाने के लिए ईस्ट होता है ना, ब्रेड, ब्रेड, ब्रेड को बनाने के लिए ईस्ट होता है। ब्रेड किससे बनता है? ईस्ट से मिलकर के बनता है, ईस्ट, और इसको हम लोग खमीर के नाम से भी जानते हैं। ब्रेड ईस्ट से मिलकर के बच्चे बनता है बच्चे, और इसको हम लोग खमीर के नाम से जानते हैं। <laughs> और बता दें जो ब्रेड बनाने के लिए जो ईस्ट का प्रयोग किया जाता है उसका नाम होता है सैक्रोमाइसिस सेरेविसिस। क्या होता है उस ईस्ट का नाम? उस ईस्ट का नाम होता है सैक्रो, सैक्रोमाइसिस, सैक्रोमाइसिस सेरेविसिस, ठीक है। ब्रेड बनाने वाला ईस्ट क्या होता है? सैक्रोमाइसिस सेरेविसिस ईस्ट होता है। इसको हम लोग, इस ईस्ट को हम लोग ब्रेकर ईस्ट भी बोलते हैं, ठीक है, ब्रेकर ईस्ट, और या फिर इसको हम लोग ब्रेवर ईस्ट भी बोलते हैं, ठीक है, ब्रेकर ईस्ट या फिर इसको हम लोग बोलते हैं ब्रेवर ईस्ट भी इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं, इस चीज़ के नाम से हम लोग भी इसको जानते हैं, ठीक है।
किण्वन समझ में आया ना? किण्वन क्या होता है कि इसमें सूक्ष्म जीव होते हैं और वो किसी चीज़ को फर्मेंट कर देते हैं, किसी चीज़ को दूसरी चीज़ में कन्वर्ट कर देते हैं। देख लो, पनीर या चीज़ एक प्राचीन भोज्य पदार्थ है। ब्रेड समझ गए, ब्रेड किससे बनता है? आपसे पूछ लिया जाएगा ब्रेड किससे बनता है, तो ब्रेड बनता है सैक्रोमाइसिस सेरेवेसी नामक ईस्ट से बनता है, याद रखना, ठीक है। अब देखो, पनीर या चीज, जो हम लोग पनीर खाते हैं, चीज खाते हैं, चीज को चीज जानते हो आप लोग? चीज नहीं जानते? चीज जो उसमें डाला जाता है ए पिज्जा में, जानते हो? पिज्जा खाए हो ना सभी लोग, खाए होगे यार कभी ना कभी, है? पिज्जा में डाला जाता है चीज, बड़े प्यार से बोलते हो चीज और डाल के लाना, है ना। गांव वाले लड़के तो बर्गर खाते होंगे और शहर के लड़के और लड़कियां क्या पिज्ज़ा खाते हैं, है ना। तो देखो, पनीर और चीज़ एक प्राचीन भोज्य पदार्थ है, इसे तैयार करने के लिए सूक्ष्म जीवियों का प्रयोग किया जाता है, याद रखना, ठीक है। क्या होता है? पनीर और चीज़, जो पनीर होती है और चीज़ होती है, पनीर और चीज़ सूक्ष्म जीवों द्वारा प्राप्त होता है, सूक्ष्म जीवों द्वारा प्राप्त होता है। और बता दें आपको, प्राप्त होता है, यह प्राचीन भोज्य पदार्थ है। प्राचीन का मतलब ये आज से भैया इसको नहीं खाया जा रहा है, यह ना तो आपके चाचा लोग, आपके चाचा के चाचा के चाचा, है ना, बहुत पुराने वाले चाचा, वो लोग भी खाते थे, ठीक है। किसको? पनीर और चीज़ को। अब देखो, आपको एक बता दें, एक चीज़ होती है, चीज़, ठीक है, चीज़, एक चीज़ येलो कलर की होती है, आप लोग देखेंगे चीज़ ऐसे बनी होगी और उसमें बड़े बड़े छिद्र होते हैं, ये येलो कलर की होती है, ठीक है, वो चीज़। और उस चीज़ में आप लोग देखेंगे, उस चीज़ उस चीज़ में क्या होता है, बड़े बड़े छिद्र होते हैं। तो पूछा जाता है उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं स्विस चीज़। इस चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, इस चीज़ को बोलते हैं स्विस चीज़। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो स्विस चीज़ में, ठीक है, पनीर और चीज़ को बच्चे ना बहुत दिनों से प्राचीन काल से इसका प्रयोग किया जा रहा है। पूछा जाता है कि स्विस चीज़ में ये बड़े बड़े छेद क्यों पाए जाते हैं, तो याद रखना स्विस चीज़ में पाए जाने वाले बड़े बड़े छिद्र प्रोपियोनी बैक्टीरियम, ठीक है, किसका, प्रोपियोनी बैक्टीरियम सार्मेनाई, ठीक है, प्रोपियोनी बैक्टीरियम, प्रोपियोनी बैक्टीरियम सार्मेनाई, ठीक है। इस बैक्टीरिया के कारण क्या होता है, इसमें बड़े बड़े छिद्र होते हैं। ये क्या होते हैं, ये छिद्र होते हैं, ठीक है, ये छिद्र होते हैं इस स्विस चीज में, पनीर की तरह ही चीज भी होती है। और इस स्विस चीज में क्या होते हैं, प्रोपियो प्रोपियोनी बैक्टीरियम सरमनाई के कारण से क्या होते हैं, उसमें बड़े बड़े छिद्र पाए जाते हैं, ठीक है। और वो छिद्र क्यों हो जाते हैं, अभी आपको बताया था, छिद्र से आटा फूलता है, छिद्र से क्या निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो स्विस चीज स्विस चीज में पाए जाने वाले बड़े बड़े छिद्र प्रोपियोनी बैक्टीरियम सेरेमनाई द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड की बड़ी मात्रा के कारण होता है, ठीक है, सरमनाई द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड CO2 की बड़ी मात्रा में, बड़ी मात्रा के कारण होता है, याद रखना। सो इस चीज को बनाने वाला बैक्टीरिया कौन है? ये है, याद रखो। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस नाम को ना दिमाग में बैठा लो, ठीक है। देखो इसमें बड़े बड़े छिद्र किससे होते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड की बाहर निकलने के कारण। चलो इतना समझ में आया। अब हम लोग पढ़ेंगे औद्योगिक उत्पादन में सूक्ष्म जीव, ठीक है। चलो इसको मिटा दें हम लोग, बताइए। तो चलिए सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अपने कॉपी में लिख लीजिए। अब हम लोग इसको मिटा देते हैं। अब लगता है तुम लोगों को सारा सारी चीज़ें जो है ना बिल्कुल बेसिक लेवल से पढ़ा दूं, और बेसिक लेवल से पढ़ाने के साथ साथ मुझे ये भी लगता है कि मैं नीट लेवल का ना आप लोगों को पढ़ाता चलूँ, ठीक है। नीट लेवल का, नीट लेवल का पढ़ाता चलूँगा तब आगे जा कर के ना आपको थोड़ा सा कम मेहनत करना पड़ेगा। इसलिए सारी चीज़ें ना, जो जितनी भी चीज़ें मैं लेकर के आता हूँ वो सारी जहाँ तक है वो नीट लेवल का ही होता है बच्चे, ठीक है। कभी हल्के में मत लेना कि हल्के में ले लो, ठीक है। चलो अगला है औद्योगिक उत्पादन में सूक्ष्म जीव, किसमें है? हेडिंग डालो, औद्योगिक, औद्योगिक उत्पादन में सूक्ष्म जीव। ये टोटल आपका क्या है? टोटल आपका NCERT है, जाकर के मिला लेना, ठीक है। कोई भी बच्चा ज्ञानी बच्चा आके अपना ज्ञान देना, ठीक है, कि आप क्या पढ़ा रहे हो क्या नहीं, तो बच्चे बता दूं टोटल NCERT पढ़ा रहा हूं, जाके मिला लेना, अपने टीचर से भी जाकर के पूछ लेना, अपनी किताब में जाकर के खोल लेना, किताब में खोल करके देख लो, सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी कि मैं क्या पढ़ा रहा हूँ क्या नहीं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। और कुछ फालतू के बच्चे आ जाते हैं जो पता है बहुत ख़राब बोल देते हैं, है ना, तो मैं उन बच्चों को कभी भी नहीं पढ़ाना चाहता और मैं नहीं चाहता वो बच्चे मेरे पास आएँ, वो बच्चे मेरे पास पढ़ें। हाथ जोड़कर उनसे कहता हूँ भैया मैं तुम्हें बुलाने नहीं आया हूँ पढ़ाने के लिए, ठीक है, आप लोग जाइए अपना ज्ञान अपने पास रखिए। अब बेटा आप लोगों के लिए ना मैं एक अच्छी बात बता दूँ, यदि आप हमेशा झुकते हैं ना, हमेशा हर जगह से ज्ञान लेने का प्रयास करते हैं ना, तो आप याद रखना आप अपनी ज़िंदगी में ना बहुत ऊपर तक जाओगे, बहुत आगे तक जाओगे बच्चे, ठीक है। यदि जीवन में आगे तक जाना है ना तो हमेशा सभी लोगों से कुछ ना कुछ सीखना है। यदि आपने सीखना बंद कर दिया ना तो समझो आप गए, ठीक है। तो आप लोग सीखो, छोटा भाई है ना कुछ सिखा रहा है तो सीख लो उसको, कभी ना कभी वो काम देगा, ठीक है। चलिए औद्योगिक उत्पादन में सूक्ष्म जीव। औद्योगिक उत्पादन का मतलब क्या होता है? औद्योगिक मतलब तो इंडस्ट्री, यानी कि हमने दही बनाया कटोरे में, लेकिन नहीं, अब हमको दस घर में दही पहुंचाना है तो हम क्या करेंगे, बड़ा सा कटोरा हम बनाएंगे। हमको पूरे शहर में दही पहुंचाना है तो बहुत बड़ा सा कंटेनर लाएंगे, उसमें बनाएंगे। ऐसा तो है नहीं घर में दो कटोरा बनाएंगे पूरे शहर में बांट आएंगे, ऐसे थोड़ी ना। पूरे जैसे देखिए आप लोग क्या करते हैं, दही मट्ठा जाते हैं बाहर से खरीदते हैं, कभी सोचे कहाँ पे बनता है ये? सोचे हो आप लोग? नहीं सोचे। मैं बता दूं, देखो ये सब ना इंडस्ट्री में बनता है, इंडस्ट्री लेवल पर इन सारी चीज़ों का काम होता है, ठीक है। इंडस्ट्री में इन सारी चीज़ों को बनाया जाता है, इनके लिए बहुत बड़े बड़े प्लांट होते हैं, वहीं पे बनता है, वहीं पे पैक होता है, चेक होता है, सारी चीज़ें फिर आपकी मार्केट में उतारी जाती हैं। तो देखिए आपका एनसीईआरटी क्या कहता है कि व्यावसायिक पैमानों पर सूक्ष्म जीवों, सूक्ष्म जीवियों को पैदा करने के लिए बड़े-बड़े बर्तन की आवश्यकता होती है। आपका एनसीईआरटी बोलता है कि व्यावसायिक पैमाने, व्यावसायिक मतलब कि बड़े व्यवसाय को लेकर के, बेचने को लेकर के, व्यावसायिक पैमानों पर सूक्ष्म जीवियों को पैदा करने के लिए बड़े-बड़े बर्तन की आवश्यकता होती है, जिसे किण्वक या फर्मेंटर कहते हैं, ठीक है। सूक्ष्म जीवियों के लिए, ठीक है, सूक्ष्म जीवों के लिए बड़े-बड़े बर्तन की जरूरत पड़ती है। किसकी जरूरत पड़ती है बच्चे? बर्तन की जरूरत पड़ती है। उस बर्तन को हम लोग क्या कहते हैं? किण्वक कहते हैं, और इंग्लिश में बोलते हैं फर्मेंटर, ठीक है, किण्वक या फिर उसको हम लोग फर्मेंटर कहते हैं। इसको लिख लो आप लोग। फिर लिखोगे कि मादक पेय पदार्थ तथा प्रतिजैविक इसके कुछ उदाहरण है। अब किण्वन इस फर्मेंटर के सूक्ष्म जीवों के ना कुछ उदाहरण है, ठीक है। उदाहरण क्या है कि मादक पेय पदार्थ, मादक पेय पदार्थ तथा प्रतिजैविक, प्रतिजैविक, प्रतिजैविक यानी कि एंटीबायोटिक। मादक पेय पदार्थ, मादक पेय पदार्थ जानते हो ना, जानते हो ना, बताओ। दारू हो गया, सबसे बढ़िया चीज यार, सभी लोग जानते हैं, है ना। अभी आपको बता दूं, मैं कहता हूं कि इंडिया में ना लगभग परसेंटेज के हिसाब से, अपना परसेंट बता रहा हूँ, साठ सत्तर परसेंट घरों में ना लोग दारू पी के जाते हैं, और इतनी खराब हालत होती है उस घर की जिस घर के पिता, जिस घर के भाई, जिस घर की, है ना, दारू का इस्तेमाल करते हो, उनका सेवन करते हो। फिर वो लोग आते हैं घर में, हंगामा करते हैं, लड़ाई करते हैं, गाली बकते हैं, बहुत, है ना, बहुत ख़राब कुछ करते थे यार। बहुत दुख होता है ऐसे लोगों को देख करके।
इसीलिए हमको और आपको आज से शपथ लेने की कभी भी हम इन, इन सभी चीज़ों को हाथ तक नहीं लगाएंगे। याद रखना, इन सभी चीज़ों को हम लोग हाथ तक नहीं लगाएंगे और जो लोग इनका सेवन कर रहे हैं उनको इस चीज़ से छुटवाएंगे, ठीक है, उनसे इस चीज़ को हम छुटकारा दिलवाएंगे, उन्हें समझाएंगे, उन्हें पढ़ाएंगे। हमको एक एजुकेटेड समाज की स्थापना करती है, करना है। bioaman का मेन मकसद यही है और वो मकसद बच्चे आप लोग ही पूरा करेंगे। कौन करेगा? आप लोग ही पूरा करेंगे, क्योंकि जब आप लोग पढ़ेंगे, जा करके चार लोगों को बताएंगे तो चार लोगों में ज्ञानता का चिराग जलेगा और जब एक ज्ञानता का चिराग जलेगा तब लोगों में बदलाव आएगा, ठीक है। Bioaman, a revolution of education. Education sector में एक अलग सा रेवोल्यूशन लाना है। रटवाने के लिए मैं नहीं पढ़ाता कि मैं रटवा दूं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, नहीं बच्चे, आपकी जिंदगी के पॉइंट ऑफ व्यू से। जब आप सारी चीज़ों को समझने लगोगे ना तो यकीन मानो एग्जाम के ना फोड़ के आओगे, नब्बे परसेंट सौ परसेंट नंबर लेकर के आओगे। समझो तो उस चीज़ को, कहना क्या चाहता है, रटने का प्रयास नहीं बच्चे। bioaman के पास आए, रटने का नाम ले लिए, बिल्कुल गलत बात, समझने का प्रयास करो। चलो आगे देखते हैं। देखिए मादक पेय पदार्थ, मादक पेय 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 पदार्थ कैसे बनते हैं? ये इनको हम लोग बोलते हैं किण्वित पेय। क्या बोलते हैं? किण्वित पेय, किण्वित पेय, किण्वित जिसको बोलते हैं फर्मेंटर, ठीक है, फर्मेंटेड बीवरेज। क्या बोलते हैं? फर्मेंटेड, इंग्लिश में, इंग्लिश में बोलेंगे फर्मेंटेड पेय को बोलते हैं बीवरेज, ठीक है, बेवरेज, याद रखना। ब्यूरेज का इस्तेमाल किसमें करते हैं? मादक पेय पदार्थ के लिए ब्यूरेज का इस्तेमाल करते हैं। इस चीज को याद रखोगे आप लोग, बताइए। तो देखिए ये जो किण्वित पेय हैं ये सभी क्या होते हैं? ये सभी एल्कोहलिक पेय होते हैं। जो किण्वित पेय फर्मेंटेड बीवरेज होते हैं वो क्या होते हैं बच्चे? वो सभी एल्कोहलिक पेय होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं? एल्कोहलिक बीवरेज, ठीक है, एल्कोहलिक बीवरेज होते हैं। बीवरेज का मतलब पेय पदार्थ होते हैं, इस चीज को आप लोग याद रखना। अब देखो इन ब्यूरेज को बनाने के लिए, किण्वित पेय को बनाने के लिए बड़े-बड़े फर्मेंटर का उपयोग किया जाता है। कैसे? बड़े-बड़े फर्मेंटर का उपयोग किया जाता है। बड़ी-बड़ी टेक्नोलॉजी वहां पे काम करती है जहां पे इन सभी चीजों को बनाया जाता है, जहां पे इन सभी चीजों को रखा जाता है, ठीक है। किण्वक जिसको बोलते हैं, फर्मेंटर बोलते हैं। और इस मादक पेय पदार्थ को बनाने के लिए एक ईस्ट भाग लेता है और इस, उस ईस्ट को हम लोग बोलते हैं सैक्रोमाइसिस सेरेविसिस, ठीक है। मादक पेय पदार्थ को बनाने के लिए ईस्ट को बोलते हैं सैक्रोमाइसिस सेरोविसिस, ठीक है। इस ईस्ट का नाम होता है सैक्रोमाइसिस, सैकेरोमाइसिस सैक्रोमाइसिस और सेरेविसिस। आप लोग चलो इस नाम को याद करो। ब्रेड बनाने के लिए भी यही ईस्ट का प्रयोग हो रहा था, और मादक पेय पदार्थ दारू बनाने के लिए, ठीक है, और भी पेय पदार्थ, वोडका हो गया, रम हो गया, बियर हो गई, ब्रांडी हो गई, विस्की हो गई, उनको बनाने के लिए क्या सैक्रोमाइसिस सेरेविसिस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब देखिए एक वर्ड आपका एनसीईआरटी बोलता है कि वाइन और बियर का उत्पादन आसवन द्वारा होता है। किसका? कि वाइन और जो बियर होती है, वाइन और बियर का उत्पादन आसवन द्वारा होता है, आसवन द्वारा। टीचर खाली समझा देगा कि वाइन और बियर का उत्पादन आसवन द्वारा होता है, लेकिन अभी समझना ये आसवन क्या होता है। और बता दें, और कहता है विस्की, ब्रांडी और रम किण्वित रस के आसवन द्वारा होता है, ठीक है। विक्सी, विस्की बोलते हैं, ठीक है, विस्की, विस्की और हो गया आपकी ब्रांडी, विस्की, ब्रांडी और रम क्या होता है? ये होता है किण्वित रस के आसवन द्वारा, ठीक है। ये क्या होता है? ये होता है किण्वित रस के आसवन द्वारा। देखिए वाइन और बियर को क्या किया जाता है? आसवन द्वारा, यानी वाइन और बियर की फैक्ट्री होती है और यहाँ पे एक टोटी लगा देते हैं, यहाँ सीधे बनता रहता है, पैक होता रहता है, पैक होता रहता है, जाता रहता है। लेकिन जो वाइन और बियर आप लोग देखेंगे सस्ती होती है, है ना, पता तो नहीं होगा आप लोगों को, लेकिन कभी ना कभी सुने होंगे वाइन और बियर सस्ती होती है क्योंकि ये आसवन द्वारा सीधे इनको निकाल करके मार्केट में दे दिया जाता है। लेकिन विक्सी, ठीक है, विस्की, ब्रांडी और रम क्या होती हैं? किण्वित रस के आसवन द्वारा होती है, यानी कि इनको बनाया जाता है, बनाने के बाद इनमें फ्लेवर मिलाया जाता है, बहुत चीज़ों को मिलाया जाता है, तब जाके इनको मार्केट में उतारा जाता है। वाइन और बियर की अपेक्षा विस्की, ब्रांडी और रम महंगी होती हैं। क्या होती हैं? महंगी होती हैं, ठीक है। बताओ यहां तक समझ में आया कि नहीं बच्चे? बताइए। आसवन द्वारा और किण्वित रस के आसवन द्वारा, ये यहां तक सारी चीजें आपको क्लियर है कि नहीं? एक एक चीजें क्लियर है कि नहीं बच्चे? सभी सभी बच्चे नीचे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अब हम लोग देख लेते हैं कि इनमें एल्कोहलिक परसेंट कितना होता है। ये आपका नीट लेवल का है बच्चे, ठीक है। एल्कोहलिक, एल्कोहलिक परसेंट, ठीक है, कि इनमें कितना कितना एल्कोहल पाया जाता है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे बियर का, फिर वाइन का, रम का और विस्की का, ठीक है। पहला हो गया हमारा बियर का, देख लेते हैं, बियर हो गया, फिर वाइन हो गया, फिर रम हो गया, फिर विस्की हो गया, ठीक है। बियर, वाइन, रम, विस्की, ये डब्लू है बच्चे, ठीक है, W I S H K Y, whisky, ठीक है, बियर, वाइन, रम, विस्की। अब देखो बियर में बच्चे पाया जाता है चार से छः परसेंट एल्कोहल पाया जाता है। कितना? चार से छः परसेंट बियर में एल्कोहल पाया जाता है। आप लोग सुने होंगे, देखे होंगे कि बियर में एल्कोहल की मात्रा कम होती है, बियर को पीने पर ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है। लेकिन आपको बता दें कि वाइन में बारह से पंद्रह परसेंट एल्कोहल पाया जाता है। कितना पाया जाता है बच्चे? बारह से पंद्रह परसेंट एल्कोहल वाइन में पाया जाता है। और रम में चालीस से पचास परसेंट एल्कोहल आपका रम में पाया जाता है, पचास से भी ज़्यादा, यानी कि चालीस से पचपन परसेंट एल्कोहल आपका रम में पाया जाता है। किस में पाया जाता है? रम में। ये सभी क्या है? ये सभी एक एल्कोहलिक पेय पदार्थ हैं, एल्कोहलिक। और आपको बता दें एल्कोहल के लिए कि जो एल्कोहल है, जो दारू है, उसका इस्तेमाल मनुष्य, मानव समाज आज से नहीं कर रहा है। दारू का इस्तेमाल मानव समाज बहुत दिनों से कर रहा है, ठीक है। पहले तो ऐसा होता था कि दारू दोगे तब कुछ सामान तुमको मिलेगा। कुछ देश ऐसा होते, कुछ देश ऐसे थे कि जहाँ पे दारू का व्यापार होता था, ठीक है। अगर तुम काम करोगे तुमको ए, पीने के लिए दारू मिलेगी, ठीक है, खाने के लिए दारू मिलेगी। मतलब जैसे आज पैसा चलते हैं ना, कुछ काम करोगे तो पैसे मिलेंगे। प्राचीन काल में क्या होता था, काम करोगे दारू मिलेगी, फिर दारू बेच के तुम कपड़े ले आओगे, दारू बेच के खाना खा लोगे, ऐसा होता था। तो यानी कि हम समझ सकते हैं कि एल्कोहल का प्रयोग मनुष्य पहले से ही करता आ रहा है, लेकिन जो पहले का मनुष्य था ना, वो वो मतलब दवा के रूप में इसका प्रयोग करता था, मेडिसिन के रूप में करता था। आप लोग सुने होंगे जो बुजुर्ग आदमी होते हैं, आप लोग कभी गांव गए हो तो सुने हो, गांव में लोग बोलते हैं ना, ए, कोई बीमार हो गया तो बोले चलो इसकी दवा दारू करवा दो। भैया दवा तो ठीक है, दवा मतलब मेडिसिन, मेडिसिन तो ठीक है, दारू क्या है? दारू पिला के ठीक करोगे उसको? बताओ, दारू पिलाओगे उसको? नहीं पिलाओगे ना। तो भैया पहले के पहले के ज़माने में दारू से लोग ना बीमारी का इलाज करते थे, लेकिन आज के ज़माने में इतने नशेड़ी हो गए ना, दारू के ठेका के पास जाकर के लाइन लगाते हैं। इससे क्या साबित होता है? इससे बच्चे साबित ये होता है कि अभी भी हम लोग ना एजुकेटेड नहीं हैं। हम लोगों ने थोड़ा सा ज्ञान अर्जित किया और खुद को ना ज्ञानी समझने लगते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं थोड़ा सा पढ़ने के बाद ना वो टीचरे को मात दे देते हैं, हैं भैया थम के, ठीक है, थम के रहो, क्योंकि जिसने तुम तुम्हारे पंखों को बनाया है ना, वो तुम्हारे पंखों को काटना भी जानता है, ठीक है। तो इसलिए कभी ऐसा नहीं करना चाहिए। कुछ बच्चे होते हैं टीचर्स का सदैव अपमान करते हैं, बिल्कुल गलत बात है बच्चे, ठीक है। उसने तुम्हें उड़ना सिखाया है, उसने तुम्हें ज़िंदगी की हर एक चीज़ों को सिखाया है, उसका सम्मान करो, तभी जीवन में तुम आगे जा पाओगे। नहीं जीवन में बच्चे ज़्यादा आगे तक नहीं जा पाओगे। बड़ी सफलता पानी है ना तो हमेशा ना लोगों को बताओ कि सर मैं आपकी वजह से यहाँ हूँ, सर मैं आपकी वजह से यहाँ हूँ, हमेशा। ऐसा नहीं कि मैं अपनी वजह से यहाँ आया हूँ, ऐसे हो ना घमंड हो जाएगा, ठीक है। चलो कहाँ की बात कहाँ हो जाती है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हम पढ़ा रहे थे, बियर में चार से छः परसेंट एल्कोहल, वाइन में पंद्रह से वो बारह से पंद्रह, रम में चालीस से पचपन और विस्की में कितना पाया जाता है, चालीस से साठ परसेंट एल्कोहल पाई जाती है। ये देखो ऐसी गिलास होती है, उसी में डाल करके पिया जाता है, है ना, और कुछ छोटी छोटी ग्लासेस होती हैं। ये हुआ हमारा एल्कोहल परसेंटेज, यानी कि बियर में चार से छः परसेंट एल्कोहल होता है, बारह से पंद्रह, चालीस से पचपन और पचपन से चालीस से साठ परसेंट। तो इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। अब हम लोग आगे चलते हैं। इसका मतलब आप लोग समझ गए ना, मादक पेय पदार्थ, दारू का उपयोग। इसमें मेन क्वेश्चन आपका ना, मेन क्वेश्चन आपका यही बनेगा, ईस्ट का नाम पूछा जाए किससे इसको बनाया जाता है, तो सैक्रोमाइसिस सेरेविसी से इसको बनाया जाता है। ये चीज़ें आप बच्चे याद रखेंगे, ठीक है मेरे बच्चे। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम लोग पढ़ेंगे एंटीबायोटिक प्रतिजैविक के बारे में। तो I hope बच्चे आप लोगों ने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, तो मैं इसको मिटा देता हूँ, ठीक है। इतना पता है कभी कभी <laughs> कभी कभी क्या मतलब मैं इतना अच्छा लिख दिया करता हूँ, मुझे लगता है अच्छा, आप लोगों को भले ही ना अच्छा लगे, है ना, आप लोगों को मेरी लिखावट है ना भले ही ना अच्छी लगे, लेकिन मुझे अच्छी लगती है। इतना अच्छा लिख देता हूँ कि लगा करता है कि यार इसको तो ना, इसको मैं ना मिटाऊँ, है ना। आप लोग जो हमें इंस्टाग्राम में मैसेज करते हैं ना, उसको हम लोग अपनी स्टोरी में लगाते हैं। जब आप लोग नीचे कमेंट करते हैं ना प्यारा सा, उसको हम लोग स्क्रीनशॉट लेकर के स्टोरी में लगाते हैं, तो आप लोग अच्छा अच्छा कमेंट नीचे करा करें, ठीक है। चलिए, और हमारा जो दूसरा चैनल है ना, उस चैनल का नाम है bioaman motivation. क्या नाम है उसका? Bioaman motivation. उस चैनल पर आप लोग जाइए, मोटिवेशनल वीडियोस को जरूर से जरूर देखिए। अगली हेडिंग आप लोग डाल लीजिए प्रतिजैविक, ठीक है। ये आपकी एनसीईआरटी बोलता है, ठीक है। एनसीईआरटी का अगला पॉइंट आता है प्रतिजैविक। प्रतिजैविक जिसको हम लोग बोलते हैं एंटीबायोटिक्स। क्या बोलते हैं? एंटीबायोटिक्स। प्रतिजैविक क्या होते हैं, एंटीबायोटिक क्या होती है? देखो एंटी मतलब होता है दुश्मन और बायोटिक मतलब होता है बैक्टीरिया का। एंटी मतलब क्या होता है? एंटी मतलब होता है दुश्मन, बायोटिक्स मतलब क्या होता है? बैक्टीरिया का। यानी कि बैक्टीरिया का दुश्मन क्या कहलाता है? बैक्टीरिया का दुश्मन एंटीबायोटिक कहलाता है। और आपका एनसीईआरटी क्या बोलता है? एंटी मतलब अगेंस्ट, बायो मतलब लाइफ। क्या बोलता है एनसीईआरटी आपको क्या बोलता है? ये तो मैं खाली समझाने के लिए, ये आपकी bioaman की लैंग्वेज है, ठीक है, हम लोग ऐसे ही समझे थे। और एनसीईआरटी क्या बोलता है? एंटी मतलब अगेंस्ट, अगेंस्ट, ठीक है। देखो एंटी और बायो, एंटी मतलब होता है अगेंस्ट, अगेंस्ट का मतलब क्या होता है? खिलाफ, किसी के खिलाफ बोलना, किसी के विपरीत बोलना, ठीक है। अगेंस्ट, अगेंस्ट, ठीक है, अगेंस्ट, ईडी नहीं है, ठीक है, अगेंस्ट नहीं, अगेंस्ट, ठीक है। अगेंस्ट का मतलब होता है खिलाफ, यार थोड़ा इंग्लिश वर्ड खराब कर देता है कभी के खिलाफ, है ना, अगेंस्ट। एंटी का मतलब होता है अगेंस्ट और बायोटिक का मतलब होता है लाइफ, यानी कि जीवन के खिलाफ, ठीक है, आपका NCERT बोलते हैं बच्चे, जीवन के खिलाफ। एंटीबायोटिक का मतलब होता है जीवन के खिलाफ, अगेंस्ट। अब देखो प्रतिजैविक क्या होता है, यह एक प्रकार के रासायनिक पदार्थ होते हैं जिनका निर्माण कुछ सूक्ष्म जीवियों द्वारा हुआ है, ठीक है। प्रतिजैविक क्या है कि यह रासायनिक पदार्थ होते हैं, यह रासायनिक पदार्थ होते हैं, इनका निर्माण कैसे हुआ है, इनका निर्माण कुछ सूक्ष्म जीवियों, कुछ सूक्ष्म जीवियों के द्वारा हुआ है, ठीक है। इनका निर्माण बच्चे कुछ सूक्ष्म जीवियों के द्वारा हुआ है। एंटीबायोटिक क्या होते हैं, एंटीबायोटिक क्या होते हैं, एंटीबायोटिक आपके रासायनिक पदार्थ होते हैं जिनका निर्माण कुछ सूक्ष्म जीवियों के द्वारा हुआ है। यह रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीवियों को, सूक्ष्म जीवियों को मार देते हैं या उनकी वृद्धि को कम कर देते हैं, ठीक है। एंटीबायोटिक क्या करते हैं, एंटीबायोटिक क्या करते हैं, यह रोग उत्पन्न करने वाले, यह रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीवियों को, यह रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीवियों को मार देते हैं। क्या करते हैं, मार देते हैं, या फिर, या फिर उनकी वृद्धि को, उनकी वृद्धि को कम कर देते हैं, ठीक है। एंटीबायोटिक क्या करते हैं, या तो वो उस बैक्टीरिया को वो मार देंगे या फिर उस बैक्टीरिया की वृद्धि को, उस बैक्टीरिया की वृद्धि को वो कम कर देंगे, ठीक है, ठीक है, समझ आया। या तो उस बैक्टीरिया को वो मार देंगे या फिर उसकी वृद्धि को वो कम कर देंगे, वही होते हैं एंटीबायोटिक, ठीक है, एंटीबायोटिक। अब देखिए क्वेश्चन बनता है कि सबसे पहला प्रतिजैविक किसने खोजा था, सबसे पहला प्रतिजैविक, सबसे पहला प्रतिजैविक इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है, इंग्ल-, वो हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश नाम बड़ा प्यारा है, एंटीबायोटिक बोलो ना, एंटीबायोटिक। सबसे पहला प्रतिजैविक है बच्चे, सबसे पहला प्रतिजैविक है हमारा पेनिसिलिन। क्या है, पेनिसिलिन, पेनिसिलिन। और पेनिसिलिन की खोज किया था एडवर्ड जेनर, वो सॉरी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। कहां से सर का नाम आ गया, ठीक है, अलेक्जेंडर, एलेक, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके का आविष्कार किया था, ठीक है। तो देखो सबसे पहला प्रतिजैविक था हमारा पेनिसिलिन, जो कि 1928 में इसको खोजा गया था, ठीक है। और खोज किसने किया था? खोज किए थे बच्चे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, ठीक है। अब देखिए ये पेनिसिलिन, ये जो पेनिसिलिन है ना, ये प्राप्त किससे होती है? ये प्राप्त होती है पेनिसिलियम, पेनिसिलियम नोटेटम से, नोटेटम से। ये सारी चीज़ें बच्चे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अपने जो नोट्स बना रहे हो ना उसमें सारी चीज़ों को लिखते हुए चलना। आज का लेक्चर थोड़ा सा जल्दी पढ़ा रहा हूँ, जल्दी क्या मतलब कि देखो ज़्यादा बात बात अब हम लोग नहीं करेंगे, है ना। कोर्स को हम लोग जल्दी से समाप्त करेंगे और हाँ समझते हुए समाप्त करेंगे, ठीक है। समझते हुए मतलब एक एक चीज़ों को समझते हुए। तो देखो सबसे पहला प्रतिजैविक क्वेश्चन बनेगा पेनिसिलिन, बताओगे कब खोजा गया? 1928 में। किसने खोजा था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। किससे प्राप्त होता है? पेनिसिलियम नोटेटम से। इसके लिए एक वर्ड आता है, ये जो खोज थी ना ये ही थी सेरेंडिपिटी डिस्कवरी, सेरेंडिपिटी डिस्कवरी, यानी कि ये हादसा था। इस हादसे में एक छोटा सा कहानी आता है, उस कहानी को सुन लो। एक बार अलेक्जेंडर फ्लेमिंग अपने लैब में काम कर रहे थे। उनकी जो सेक्रेटरी थी उनका नाम था मैरी। मैरी से बोलते थे और वो काम कर रहे थे स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया के ऊपर, ठीक है, स्ट्रेप्टोकोकस के ऊपर। और वो अपने ए, जो उनकी वो थी सेक्रेटरी थी मैरी, मैरी को वो यही बोलते थे, ठीक है, मैरी को ये बोलते थे जाओ तुम ब्रेड ले आओ। और वो काम करते थे स्ट्रेप्टोफाइलोकोकस पर, ठीक है, स्ट्रेप्टोफाइलोकोकस बैक्टीरिया पर वो अपना काम कर रहे थे। वो बोलते थे ब्रेड ले आओ। तो स्ट्रेप्टोफाइलोकोकस का इन्फेक्शन उस समय बहुत चल रहा था प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, ठीक है। स्ट्रेप्टोफाइलोकोकस का वो जहां पे हो जाता था ना, सड़न पैदा कर देता था, फिर वो पूरा अंग काटना पड़ता था। युद्ध में सैनिक घायल होता था, यहाँ पे लग जाता था, सड़न होता, सड़न हो जाती थी, फिर काट दिया जाता था। इतना खतरनाक था। अचानक से उन्होंने जब ब्रेड मंगाया तो ब्रेड में एक फंगस था। ब्रेड ब्रेड एक स्ट्रेप्टोफाइलोकोकस पर रिसर्च कर रहे थे और एक फंगस पर, ठीक है। तो उस फंगस एक दिन वो शादी वादी में चले जाते कहीं पर भी, दू, दूसरे दिन आते हैं, देखते जो स्ट्रेप्टोफाइलोकोकस की कॉलोनी में ना कोई घुस आया है और वो स्ट्रेप्टोफाइलोकोकस को मार दिया। अरे बाबा, अरे बाबा, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग खुश हो गए, बोले कि भैया मैं जिस पर खोज कर रहा था, जिसको मैं मारने का प्रयास कर रहा था, उसको मार दिया। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग खुश के नाचने लगे, सोचे किसने मारा, किसने मारा, किसने मारा, उसको ढूंढो किसने मारा। उसने जब देखा तो देखा ये कि बगल में उनके वो फंगस लगा ब्रेड रखा था।
तब उन्होंने वहां से देखा ब्रेड, फिर उसमें देखा पेनिसिलियम नोटेटम था, ठीक है। फिर उन्होंने पहली एंटीबायोटिक की खोज कर दी। किसकी? पहली एंटीबायोटिक की। जब फिर विश्व युद्ध हुआ तब उसमें खूब एंटीबायोटिक चली, फिर किसी के हाथ वाथ नहीं काटे गए। ये एक ना एक बड़ी खोज थी, बड़ी अचीवमेंट थी मानव समाज के लिए, मानव सभ्यता के लिए एक बड़ी खोज थी। कौन? एंटीबायोटिक। आप समझ सकते हैं, सोचो एंटीबायोटिक आज ना होता, रियलाइज करो आज यदि एंटीबायोटिक ना होता ना तो हमारे छोटा सा कट लगता है ना, वहाँ सड़न पैदा हो जाती थी, फिर हाथ काटना पड़ता था, ऐसे होता था। लेकिन आज उन्होंने मेडिकल के क्षेत्र में एक बड़ा नाम कमाया, पूरी ज़िंदगी उन्होंने डेडिकेट कर दी, लेकिन आज हम लोग उनको नहीं जानते, उसको नहीं, उनको नहीं मानते। मानो उनको, जानो। यदि बनना है ना, यदि बनना है ना तो किसी और की तरह नहीं बल्कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग की तरह बनो, एडवर्ड जेनर की तरह बनो, लुई पाश्चर की तरह बनो। ये सब मानव, मानवों के लिए इन्होंने काम किया, अपने लिए नहीं। और मानवों के लिए काम करके ना इन्होंने करोड़ों अरबों कमाया, करोड़ों अरबों कमाया, और पता है कितने लोगों की दुआएं कमाई, है ना। तो चलो वो तो सब बात की बात है। अब हम लोग देखेंगे, देखिए तो इतना हो गया। अब क्या होता है कि बाद में चेन फ्लोरी ने पेनिसिलिन, पेनिसिलिन को शक्तिशाली और प्रभावशाली एंटीबायोटिक के रूप में प्रस्तुत किया, ठीक है। बाद में क्या होता है, आपका एनसीईआरटी बोलता है कि बाद में चेन और फ्लोरी दो वैज्ञानिक थे, ठीक है। देखिए क्या होता है कि पेनिसिलिन की खोज कर लिए थे किसने, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के पास अब इंडस्ट्री के लेवल पर पैसा नहीं था कि खूब ढेर सारा बनाए, ठीक, खूब ढेर सारा पेनिसिलिन बनाए। अब उन्होंने चेन और फ्लोरी ने बोला कि चाचा देखिए तुम बनाइए, हम आपके लिए इंडस्ट्री के लिए पैसा देंगे, ठीक है। उन्होंने पैसा दिया, उन्होंने बनाया, फिर उन्होंने इसका प्रभावशाली नाम, इन्होंने चेन फ्लोरी और अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने इसका प्रभावशाली नाम एंटीबायोटिक रख दिया, और ये एंटीबायोटिक आज भी चलती आ रही है। क्या हो रही है? आज भी चलती आ रही है, ठीक है। चलो यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट बता दूं मैं, ठीक है, इसको मिटा दें, नीचे वाला मिटा दे रहा हूं, एक छोटा सा पॉइंट बता देता हूं। चलो इसको लिख लो अपने कॉपी में, जल्दी से लिख लिए। चलो देखिए आपका एनसीईआरटी में ये नहीं है, लेकिन ये थोड़ा सा नीट लेवल का है, तो इसको देख लो कि जो एंटीबायोटिक है ना बच्चे, एंटीबायोटिक दो प्रकार का होता है, टू टाइप्स ऑफ एंटीबायोटिक। क्या होता है? टू टाइप्स ऑफ एंटीबायोटिक्स। पहला इंग्लिश में ही देखना, ठीक है, इंग्लिश में होता है बैक्टीरियोस्टैटिक। क्या होता है? एक होता है बैक्टीरियोस्टैटिक्स, ठीक है, एक एक चीज लिखिए सब कुछ समझ सकते हो, ठीक है। बैक्टीरियोस्टैटिक्स ये क्या करता है? स्टॉप बैक्टीरिया ग्रोथ, ठीक है, ये क्या करता है? स्टॉप करता है, स्टॉप बैक्टीरिया ग्रोथ, यानी कि बैक्टीरिया की ग्रोथ को ये रोकता है। कौन सा एंटीबायोटिक? बैक्टीरियोस्टैटिक्स जो एंटीबायोटिक होता है वो बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकता है। इसमें इस ये एंटीबायोटिक्स हैं जैसे आपकी एजिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन हो गई, सल्फोनामाइड्स हो गई, ठीक है, एरिथ्रोमाइसिन माइसिन्स हो गई, ठीक है, फिर सल्फोनामाइड्स हो गई। ये हुई आपकी एंटीबायोटिक्स, याद रखना, ठीक है। और किसी को डॉक्टर बन के लिख मत देना कि तुम लोग लिख दो, लो इसको खा लेना, नहीं, ठीक है, समझ लेना। और दूसरी होती है बैक्टीरि-, बैक्टीरिसाइडल, ठीक है, <laughs> बैक्टीरिसाइडल, एक होती बैक्टीरियोस्टैटिक्स, एक होती बैक्टीरिसाइडल। बैक्टीरिसाइडल क्या करती है? ये बैक्टीरिया को सीधे मार देती हैं, किल बैक्टीरिया, फिर कोई ऑप्शन नहीं है, सीधे जाओ मार दो। जैसे गोली, एक होता है गोली मारना, ठीक है, एक गोली मारने वाली एंटीबायोटिक, एक डंडा मारने वाली एंटीबायोटिक। डंडा मारने वाली एंटीबायोटिक क्या होती है? डंडा मारेगी ज़्यादा नहीं, लेकिन गोली मार देगी सीधे मर जाएगा, ठीक है। डंडा मारने वाली एंटीबायोटिक को बोलते हैं बैक्टीरियोस्टैटिक्स। गोली मारने वाली एंटीबायोटिक क्या बोलते हैं? बैक्टीरिसाइडल। बैक्टीरिसाइडल के लिए कौन सी दवाई होती है? जैसे आपकी हो गई रिफामीन, ठीक है, रिफाम्पिन हो गई आपकी, रिफाम्पिन, ये सब मेडिसिन है, ठीक है। क्या है बच्चे? ये है हमारी मेडिसिन है, याद रखना। कभी भी कोई मेरा बच्चा किसी को मेडिसिन नहीं लिखेगा, एंटीबायोटिक लिख दे, है ना। कोई भी बच्चे ना एंटीबायोटिक खाएंगे नहीं, अभी इसके अब आगे और बताऊंगा एंटीबायोटिक। रिफामिन हो गई और हो गई मेट्रानिडाजोल, ठीक है, मेट्रोनिडाजोल, ये मेडिसिन हम लोग खाते हैं, जब पेट खराब हो जाता है ना मेट्रोनिडाजोल ही खाते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ तक समझ में आया तो चलो इसको भी स्क्रीनशॉट लो और इसको अपने कॉपी में लिखो। चलिए सभी बच्चे इसको अपने कॉपी में लिखो, इसको मिटा देते हैं अब, लिख लोगे? चलो इसको मैं मिटा देता हूँ एक एक करके। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कुछ एंटीबायोटिक्स के नाम लिखे गए हैं, ठीक है। जैसे हमें पता है एक एंटीबायोटिक होती है पेनिसिलिन, और आपको पता है कि पेनिसिलिन किससे प्राप्त होती है? पेनिसिलिन प्राप्त होती है पेनिसिलियम नोटेटम से। किससे प्राप्त होती है बच्चे? पेनिसिलियम नोटेटम से हमको पेनिसिलिन प्राप्त होती है। सेकंड एंटीबायोटिक आती है हम, हमारी आपकी स्ट्रेप्टोमाइसिन। स्ट्रेप्टोमाइसिन एंटीबायोटिक किससे प्राप्त होती है? तो ये प्राप्त होती है स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीसस से। स्पेलिंग देख लो, ग्रीसियस, ठीक है, स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीसियस से ये प्राप्त होती है। याद रखना इस चीज को, याद करो, अभी याद करो। पेनिसिलिन किससे प्राप्त होती है? मेरे साथ बोलो, देखो नहीं उधर, पेनिसिलियम नोटेटम से। स्ट्रेप्टोमाइसिन किससे प्राप्त होती है? स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीसस से। नेक्स्ट आता है टेट्रासाइक्लिन। टेट्रासाइक्लिन किससे प्राप्त होती है? स्ट्रेप्टोमाइसिस रिमोसस से। किससे? रिमोसस। इसको लिख दूं ग्रीसस, ग्रीसस, ग्रीसस हो गया, फिर ये हो गया रिमोसस, ठीक है, रिमोसस हो गया, फिर फिर हो गया फ्रेडी, याद रखना। अब हिंदी में लिख लो, ठीक है। स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीसस और टेट्रासाइक्लिन स्ट्रेप्टोमाइसिस रिमोसस से, और नियोमाइसिन एंटीबायोटिक किससे प्राप्त होती है? स्ट्रेप्टोमाइसिस फ्रेडी से। अब बच्चे आप लोगों को बता दें, कोई भी बच्चा बिना डॉक्टर के सलाह के एंटीबायोटिक का प्रयोग नहीं करेगा। किसका? एंटीबायोटिक का। और आपको बता दें कि इंडिया में ना बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक का प्रयोग होता है, बहुत ज़्यादा। आप लोग देखे होंगे जब आप मेडिकल स्टोर में दवाई लेने जाते हैं ना, मेडिकल स्टोर वाला बोलता है लो एक लो पैरासीटामोल लो, लो एंटीबायोटिक लो। एंटीबायोटिक क्या है? एंटीबायोटिक हमने पहली पेनिसिलिन खोजी, उसके बाद ये स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, ये इन्हीं को हम बनाते गए हैं, इन्हीं को बनाते गए, हमने कोई नई एंटीबायोटिक नहीं खोजी है। अगर आप लोग देखे होंगे कि हमने जब 400 mg की पैरासीटामॉल खाते हैं तो हमको चार चार सौ हम बहुत खाते हैं तो क्या होती है, 400 के प्रति हमारी बॉडी रेजिस्टेंट हो जाती है। फिर 400 खाओगे नहीं असर पड़ेगा, फिर 500 खाना पड़ेगा, यदि 500 बहुत खा लिए तो 650 खाना पड़ेगा। इस तरह अगर एक बार बॉडी एंटीबायोटिक के प्रति रेजिस्टेंट हो गई ना तो सोचो गए। एक बात याद रखना, कभी भी आपका कोई भी पेशेंट हो, कौन सा, आपका कोई भी पेशेंट हो और वो हॉस्पिटल में भर्ती हो, हॉस्पिटल में, तो उसके हाई एंटीबायोटिक इंजेक्शन कोई नहीं लगवाएगा। कौन सा? हाई एंटीबायोटिक इंजेक्शन बिना डॉक्टर की सलाह के, बिना ब्लड एंड यूरिन चेक कोई भी हाई एंटीबायोटिक जैसे कि मेरोपेनम, लियोपेरम, ठीक है, इसका प्रयोग नहीं करेगा। सभी बच्चे याद रखें, सभी बच्चे एजुकेट रहें। और आपको बता दें, यदि डॉक्टर ऐसा करता है तो आपका पूछने का अधिकार है, ह्यूमन राइट्स हैं आपके पास, मानव अधिकार है। डॉक्टर से पूछिए कि क्या आपने ब्लड चेक करवाया है, इतनी भी हालत गंभीर नहीं है कि आप हाई एंटीबायोटिक का प्रयोग करते हैं। यदि हाई एंटीबायोटिक के प्रति एक बार बॉडी रेजिस्टेंट हो गई तो क्या होगा, आपकी दोबारा से वो बॉडी ना उससे बड़ी एंटीबायोटिक मांगेगी, और अभी तक विज्ञान में उससे बड़ी एंटीबायोटिक की खोज नहीं हुई है। तो याद रखेंगे इस बात को सभी मेरे बच्चे, ठीक है, हाई एंटीबायोटिक का प्रयोग नहीं करेंगे बिना डॉक्टर की सलाह के बगैर। तो चलिए इसको आप लोग लिख लीजिए, इसको मिटाते हैं, फिर हम लोग बढ़ते हैं आगे, ठीक है। तो बच्चे यहाँ पर अब हम लोग देखेंगे कि रासायनिक एंजाइम तथा अन्य जैव सक्रिय अणु आपके जो NCERT का ना अगला टॉपिक है। आप अपनी बुक उठा करके देखेंगे और आपको वहां पर देखने को मिलेगा कि ये NCERT का अगला टॉपिक है। देखो एक मैसेज आया मेरे में, लिखा है डियर बच्चों। <laughs> डियर बच्चों, देखो हमको भी बच्चों बोलते हैं, है ना। चलिए ठीक है, समझते हैं इसको कि रसायन, एंजाइम तथा अन्य जैव सक्रिय अणु क्या होते हैं। तो देखिए समझिए यहाँ पे कि कार्बनिक पदार्थ, एल्कोहल तथा एंजाइम आदि के व्यवसायिक तथा औद्योगिक उत्पादन के लिए सूक्ष्म जीव को बड़े पैमाने में आवश्यकता होती है। अब ये बताइए भैया, हमको एक सिंपल सा क्वेश्चन बताइए कि जो दही अगर एक कटोरे में उगाना है, मतलब बनाना है तो छोटे से चम्मच में लगेगा, यदि एक ड्रम में बनाना है तो कितनी दही लगेगी, कितने लैक्टोबैसिलस लगेंगे, है ना, कितनों कितने लैक्टोबैसिलस एसिटी लगेंगे बताइए, बहुत लगेंगे ना। तो इनको उगाया जाता है इन सूक्ष्म जीवों को, जैसे कि जैसे सूक्ष्म जीवों को उगाया जाता है तो उसमें क्या होता है, इसका टॉपिक ही यही है, रसायन, एंजाइम तथा अन्य जैव सक्रिय अणु। अब जैसे दारू बनाने के लिए सैक्रोमाइसिस सेरेविसी चाहिए, थोड़ी सी सेरेविसिस काम चलेगा नहीं, बहुत सी सेरेविसिस लगेगी, ठीक है, सैक्रोमाइसिस सेरेविसी, तो उसको कहां से लाया जाएगा? देखिए जो हमारा है एसिटिक, वो सॉरी सिट्रिक एसिड, गलती हो गई, सॉरी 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 बच्चों, बहुत बड्डा वाला सॉरी, ठीक है। देखो यहाँ पे सिट्रिक एसिड क्या होता है, जो सिट्रिक एसिड होता है ना वो एक फंगस से प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है? फंगस से। जो सिट्रिक एसिड होता है ना वो एक फंगस से प्राप्त होता है और उस फंगस का नाम है एस्परजिलस नाइजर। क्या नाम है? Aspergillus niger. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लो, एस्परजिलस नाइजर, एक एक इंग्लिश सही लिखी हुई है। और दो दूसरा है एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड एक बैक्टीरिया से प्राप्त होता है, उसका नाम होता है एसिटोबैक्टर एसिटाई, ठीक है, एसिटोबैक्टर एसिटाई या फिर एसिटी, एसिटोबैक्टर एसिटी, याद रखना, ठीक है। तीसरा आता है ब्यूटेरिक एसिड, ठीक है, ब्यूटेरिक एसिड कहाँ प्रयोग होता है? बैक्टीरिया से इसको लिया जाता है। फिर क्लास्ट्रोडियम ब्यूटेल ब्यूटेलिक ब्यूटेलिकम, ठीक है, क्लास्ट्रोडियम ब्यूटेलिकम, याद करो मेरे साथ। फिर आता है चौथा लैक्टिक एसिड, ये भी एक बैक्टीरिया होता है, लैक्टोबैसिलस, ठीक है। जैसे समझाया ना, एक कटोरी में लेने के लिए एक चम्मच लगेगा, और बड़ा सा ड्रम के लिए बहुत बैक्टीरिया लगेंगे। अब बहुत बैक्टीरिया भैया कहाँ से लाओगे? उनको बनाओगे, उनको पालोगे, उनका वो सारी चीज़ें को इकट्ठा करोगे, फिर जाके बड़े पैमाने पे, औद्योगिक पैमाने पे उनका उपयोग करोगे। आपका एनसीईआरटी बोलता है, एनसीईआरटी का पॉइंट ऑफ व्यू अगला है कि एथेनॉल का बड़े पैमाने में उत्पादन के लिए ईस्ट सैक्रोमाइसिस सैक्रोमाइसिस सेरेविसी का उपयोग किया जाता है। बिल्कुल सही है कि नहीं सही है? यहाँ पे नीचे एक पॉइंट बनेगा कि एथेनॉल का लिखेंगे आप लोग कि एथेनॉल का बड़े पैमाने में उद्योग के लिए ईस्ट सैक्रोमाइसिस, ठीक है, सैक्रोमाइसिस सेरेविसी ठीक है, ये लिखिए कि एल्कोहल का, एथेनॉल का या फिर एल्कोहलिक पेय पदार्थ का बड़े पैमाने में, औद्योगिक पैमाने में निर्माण के लिए ईस्ट सैक्रोमाइसिस सेरेविसिस का उपयोग किया जाता है। आप लिख सकते हैं microbe are used of production of enzyme. Microbes, छोटे छोटे जीव का उपयोग कहाँ पे होता है? एंजाइम के प्रोडक्शन के लिए, एंजाइम को बनाने के लिए होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट आपका एनसीईआरटी क्या बोलता है? एनसीईआरटी बोलता है कि लाइपेज का प्रयोग, एक लाइपेज होता है, ठीक है, लाइपेज एक प्रकार का एंजाइम होता है। क्या होता है ये? लाइपेज एंजाइम होता है। ठीक है, अच्छे से लिख देता हूं, लाइपेज, लाइपेज का प्रयोग। एनसीईआरटी का अगला पॉइंट बोलता है कि लाइपेज का प्रयोग अपमार्जक तथा धुलाई में कपड़ों के तेल के धब्बे हटाने में किया जाता है। किसका? लाइपेज का उपयोग कहां पे किया जाता है? अपमार्जक तथा कपड़ों की धुलाई में, ठीक है, तथा कपड़ों की धुलाई में। और ये लाइपेज क्या करता है? जो धुलाई में जो कपड़े में तेल के धब्बे होते हैं ना, तेल के धब्बे, उनको वो हटा देता है, उनको साफ कर देता है लाइपेज। यदि आपके कपड़ों में तेल का धब्बा लग गया ना, तो भैया लाइपेज ले आओ, उससे साफ करवा लो। ठीक है, सच में यार, मजाक नहीं कर रहा हूँ, सच में एनसीईआरटी बोल रहा है आपका, हल्के में ले लो bioaman, मजाक कर दिया, अबे यार पागल हो गया यार, मजाक थोड़ी ना करूंगा मैं, है ना। नेक्स्ट बोलता है एनसीईआरटी, एनसीईआरटी बोल रहा है बच्चे, एनसीईआरटी क्या बोल रहा है कि पेक्टिनेजिस और प्रोटीएजिस का प्रयोग, ठीक है, पेक्टिनेजिस, पेक्टिनेजिस और प्रोक्टियोजिस, प्रोक्टी सॉरी प्रोटी, ठीक है, प्रोटीएजिस, ये एक प्रकार के एंजाइम होते हैं, ठीक है, और प्रैक्टियोजिस एंजाइम का प्रयोग, इसको एक अलग कलम पेन से वो सॉरी मार्कर से लिखता हूं कि पेक्टिनेजिस और प्रोटीएजिस का प्रयोग का एंजाइम का प्रयोग करके, इस एंजाइम का प्रयोग करके क्या किया जाता है? एनसीईआरटी बोला है कि इस एंजाइम का प्रयोग करके बोतल वाले फल का रस अधिक स्वच्छ और साफ बनाया जाता है। करके बोतल वाले फल का रस अधिक साफ व स्वच्छ बनाया जाता है। अब भैया ये बताओ, आप लोग गन्ने का जूस घर में निकालते हो, कितना अच्छा बनता है? नहीं बनता ना। आप कभी अपने घर में मैंगो जूस बनाइएगा, मैंगो शेक बनाइएगा, उतना अच्छा नहीं बनेगा माजा के जैसा। बताओ माजा के जैसा बन जाएगा क्या? नहीं बनेगा, क्योंकि उस फल में क्या किया जाता है, उस फल को और साफ बनाने के लिए उसमें पेक्टिनोजिन, पेक्टिनेजिस और प्रोटीएजिस का उपयोग किया जाता है। ठीक है, ये याद कर लो, पेक्टिनेजिस और प्रोटीएजिस का उपयोग करके बोतल, बोतल जो बोतल में फल का रस आता है ना, उसको स्वच्छ और साफ बनाया जाता है, आपका एनसीईआरटी कहता है। चलिए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, स्ट्रेप्टोकाइनेस, साइक्लोस्पोरिन और स्टैटिन, ये तीन प्रकार के आपके बैक्टीरिया हैं। ठीक है, बैक्टीरिया के बारे में पढ़ना है तो इनको मिटा दूं मैं। चलो इसका स्क्रीनशॉट सभी बच्चे लेंगे और इसको अपने कॉपी में लिखेंगे। ठीक है, चलिए हम इसको मिटाते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम कुछ ऐसे माइक्रोब्स के बारे में देखेंगे, है ना, ऐसे सूक्ष्म जीव के बारे में देखेंगे जो <coughs> सॉरी जो मेडिकल फील्ड के काफ़ी ज़्यादा काम आए हैं। जैसे पहला माइक्रोब्स आता है आपका स्ट्रेप्टोकाइनेज। ठीक है, बस इतना ही खत्म होने के बाद आपका चैप्टर खत्म, मतलब कि भाग ये खत्म होगा, फिर हम नेक्स्ट भाग में पढ़ेंगे। ठीक है, स्ट्रेप्टोकाइनेज एक प्रकार का बैक्टीरिया होता है और ये बैक्टीरिया प्राप्त होता है स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणु से प्राप्त होता है। <coughs> ठीक है, याद रखना, स्ट्रेप्टोकाइनेज एक प्रकार का बैक्टीरिया होता है और ये बैक्टीरिया स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणु से प्राप्त होता है। और ये बैक्टीरिया समझिए <coughs> बहुत खांसी आने लगी यार, एक सेकंड ना। देखिए इसका प्रयोग क्या होता है, इसका प्रयोग होता है रक्त वाहिकाओं से थक्का हटाने में। यदि ब्लड वेसल्स है, इसमें कोई ब्लड क्लॉट हो गया है, तो ये जब स्ट्रेप्टोकाइनेज इंजेक्शन दे दिया जाएगा, ठीक है, ये इंजेक्शन के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसका इंजेक्शन जब हम इसको दे देंगे तो क्या होगा कि ये जो थक्का है ना, ये थक्का हट जाएगा। ठीक है, क्या होगा बच्चे, ये थक्का हट जाता है। ठीक है, सोचो अगर ये बैक्टीरिया स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणु ना होता ना तो आज हम थक्का ना हटा पाते। <coughs> कितना ज़्यादा योगदान है इस चीज़ का। फिर थक्का स्फोटन किया जाता है जो हृदयघात या मायोकार्डियल इन्फेक्शन से गुजरते हैं। <coughs> ठीक है, थक्का स्फोटन का क्या मतलब होता है कि जो थक्का जमा होता है उसको हटाया जाता है जो हृदयघात या मायोकार्डियल इन्फेक्शन से गुजरते हैं। नेक्स्ट आता है साइक्लोस्पोरिन ए। साइक्लोस्पोरिन ए एक प्रकार का जैव सक्रिय अणु होता है। <coughs> ठीक है, खांसी यार ज़्यादा परेशान कर दिया आज। ठीक है, साइक्लोस्पोरिन को अभी तक नहीं आ रही थी, है ना, पता नहीं अचानक से क्या हो जाता है। और ये साइक्लोस्पोरिन ए एक कवक से प्राप्त होता है और उस कवक का नाम होता है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। अभी याद कर लो बच्चे, <coughs> ठीक है, तीनों चीज़ को अभी याद करो, एक, दो और तीन। साइक्लोस्पोरिन ए ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से प्राप्त होती है और इसका उपयोग किसमें किया जाता है, अंग प्रत्यारोपण में प्रतिरक्षा निरोधक कारक के रूप में।
जब किसी व्यक्ति का ऑर्गन ट्रांसप्लांट हो जाता है, अंग प्रत्यारोपित हो जाता है, तो उसको हमेशा साइक्लोस्पोरिन ए दवाएं लेनी पड़ती हैं। क्यों? क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम बोलता है भैया ये हमारा अंग <coughs> ये तो हमारा इम्यून सिस्टम आज बोलने लगा कि तो खांसी आवे खूब <coughs> है ना, तो उनका इम्यून सिस्टम ये बोलता है कि भैया ये हमारा अंग नहीं, इसको बाहर निकालो। तो इम्यून सिस्टम को सप्रेस करने के लिए क्या होता है, साइक्लोस्पोरिन ए मेडिसिन ली जाती है, याद रखना, ठीक है। इम्यून सिस्टम को बताया जाता है लाला भैया ये तोरा अंग है, लाला भैया ये तेरे लिए काम करता है, इसीलिए साइक्लोस्पोरिन ए हमेशा ली जाती है बच्चे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आता है स्टैटिन। स्टैटिन एक ईस्ट से प्राप्त होता है और उस ईस्ट का नाम होता है बच्चे मोनस्कस परप्यूरियस, ठीक है। मोनस्कस परप्यूरियस उस ईस्ट का नाम होता है। और इस स्टैटिन का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है कि जब ब्लड में ना कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए, जब हमारे ब्लड में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ जाता है, जब ब्लड में कोलेस्ट्रॉल का लेवल <coughs> बढ़ता है ना, तो हमको हार्ट फेलियर, हृदयघात की समस्या होने लगती है, ठीक है, हाई ब्लड प्रेशर होने लगता है जब कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ता है, ठीक है। कोलेस्ट्रॉल एक प्रकार के लाइपोप्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। तो जब ब्लड में कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है तो इंटेस्टीन ये स्टैटिन का इंजेक्शन दिया जाता है जिससे कोलेस्ट्रॉल कम हो जाता है, ठीक है। ये था आपका टोटल NCERT, याद रखना, ठीक है। टोटल NCERT मैंने आज आपको यहाँ तक पढ़ाया। अब भाग 3 में हम लोग इसके आगे का पढ़ेंगे, तो भाग 2 के लिए अब बस यहीं तक, ठीक है। तो सभी बच्चे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि ये भाग पढ़ करके उन लोगों को कैसा लगा, और ये bioaman motivation को सभी बच्चे सपोर्ट करेंगे। तो इसी तरह पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो। Wish you all the best, thank you.